सभी शिक्षार्थियों को नमस्कार। आज हम लोग पाठ 21 की चर्चा करेंगे, जिसमें हम लोग जानेंगे कि जो हमारा NEW MEDIA है उसके कौन-कौन से विशिष्ट गुणधर्म हैं, उनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं, क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो इन बातों पर हम लोग आगे बढ़े इससे पहले हम लोग जान लें कि जो अब तक हमारा अध्ययन का प्रारूप रहा है उस पर क्या हम लोग खरे उतर रहे हैं। अगर हम लोगों ने वर्कशीट बनाना प्रारंभ कर दिया है, हम लोगों ने टीएमए बनाना प्रारंभ कर दिया है, तो क्या हम उसमें सफल हो पा रहे हैं? तो इन सब चीज़ों को भी हमको ध्यान में रखना है प्यारे शिक्षार्थियों, जिससे कि आपका अध्ययन सुचारू रूप से चलता रहे और जब भी आप अपनी वार्षिक परीक्षाओं में जाएं तो अपने अध्ययन को एक अंक की ओर, अ, समर्पित करने के लिए आप प्रेरित हो पाएँ। तो निश्चित रूप से ये कार्यक्रम आपके लिए लाभप्रद रहते होंगे। तो आप आज जारी रखिए इस पाठ को और जानिए कि क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं NEW MEDIA के। पाठ 21 के अध्ययन में हम लोग जानते हैं कि जो NEW MEDIA है उसके जो विशिष्ट गुणधर्म हैं उनको कैसे हम लोग आगे बढ़ें, और साथ ही साथ हम लोग ये भी जानते हैं कि जो NEW MEDIA है उनके हमारे जीवन पे क्या-क्या प्रभाव हैं। तो ये पाठ अगर हम लोग पढ़ेंगे तो इसके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उसके अंतर्गत हम ये देखेंगे कि हम लोग डिस्टिंग्विश करते हैं, distinguish between NEW MEDIA and other mediums of communication, illustrate the characteristic, characteristics of NEW MEDIA, discuss about the interactivity of NEW MEDIA, compare the strength and weaknesses of NEW MEDIA with television, radio and print media, analyze the limitation of NEW MEDIA. तो इतनी बातें हम लोग इस, अ, पाठ के दौरान आज सीखेंगे और निश्चित रूप से ये जो प्रसारण है आपको एक, अ, अच्छे राह पे ले जाएगा, जिससे कि आपका अध्ययन सुगम हो सके। और जब अध्ययन सुगम होने की बात हम लोग करते हैं प्यारे शिक्षार्थी, तो हम लोग ये भी देखते हैं कि जनसंचार भी एक सुगमता से, सरलता से संदेशों को समाज के प्रत्येक वर्ग तक पहुंचाता है, इतना हम लोगों ने जान लिया था। और साथ-साथ ये भी जान लिया था कि जो प्रिंट मीडिया है, जो रेडियो है, जो टेलीविज़न है, उनका अपने अपने टारगेट ऑडियंस पे एक निश्चित प्रभाव है। लेकिन क्या वो प्रभाव उस निश्चित क्षेत्र तक ही रहे जहाँ तक वो पहुँच पाए हैं वो मीडिया? मतलब रेडियो की पहुँच मान लीजिए हम लोग कहते हैं कि पूरे भारतवर्ष में है, लेकिन हम लोग ये भी जान लें कि क्या रेडियो की सुलभता सिर्फ रेडियो तक ही रह जाए, क्या प्रिंट माध्यम की सुलभता सुगमता सिर्फ अखबारों तक ही रह जाए, पत्रिकाओं तक ही रह जाए, क्या टेलीविज़न की सुगमता जो सरलता जो है वो धारावाहिक तक, समाचारों तक ही रह जाए। लेकिन क्या कोई ऐसा भी मीडिया हो सकता है कि समग्र रूप से इन सभी को साथ में लेकर के चले? बिल्कुल हो सकता है। और निश्चित रूप से वो जो मीडिया है जिसकी हम लोग आज बात करेंगे, वो मीडिया आज आपके हाथ में ही रहता है। जिस प्रकार से हम लोग वैश्विक धरातल पर देखते हैं कि आज पूरे विश्व में, पूरे भारतवर्ष में, पूरे आपके राज्य में लगभग सभी लोगों के पास में अपना एक मोबाइल फ़ोन रहता है।
अब मोबाइल फ़ोन रहता है तो उसमें इंटरनेट भी अवश्य रहता है। इंटरनेट नहीं रहेगा तो बहुत सारी जो सुविधाएँ मोबाइल की हैं उनको आप यूज नहीं कर पाएंगे, प्रयोग में नहीं ला पाएंगे। तो इन्हीं सब चीज़ों पर, इन्हीं सब तथ्यों पर आधारित आज का हमारा ये पाठ है, जिसके अंतर्गत हम लोग जानेंगे NEW MEDIA के संक्षिप्त परिचय के बारे में। अब जब हम लोग कई कई बार इसको NEW MEDIA कहते हैं प्यारे शिक्षार्थियों, तो एक सवाल ये उत्पन्न होता है कि NEW MEDIA न्यू कैसे है, और NEW MEDIA न्यू है तो ओल्ड मीडिया कौन सा है। हालांकि अगर वर्तमान परिप्रेक्ष्य में हम लोग बात करें तो आज हम लोग NEW MEDIA को NEW MEDIA भी नहीं कहते हैं। NEW MEDIA को हम लोग साइबर मीडिया कह देते हैं, NEW MEDIA को हम लोग दूसरे अन्य नामों से संबोधित करते हैं। लेकिन क्योंकि हमारे पाठ्यक्रम में इसको NEW MEDIA कहा गया तो हम लोग NEW MEDIA के नाम से ही इसको संबोधित करके इसका पठन पाठन करने का प्रयास करेंगे। तो एक छोटा सा परिचय मैं यहाँ पे देना चाहूँगा कि NEW MEDIA का जो, अ, परिचय है वो ये है कि learning is better when words are combined with visuals, sounds and even cartoons. Print media including books give us only words and illustrations. Television give us moving images and radio gives us sound. But what the internet give us is a combination of all these. ठीक है, तो मैंने इस क्या समझाया आपको कि जो NEW MEDIA है वो NEW MEDIA कैसे है, क्योंकि वो रेडियो, प्रिंट और टेलीविज़न को समग्र रूप से प्रस्तुत करने का प्रयास करता है और उस समग्रता के भाव के चलते ही आज NEW MEDIA का प्रभाव, NEW MEDIA की पहुंच, NEW MEDIA की सुगमता, NEW MEDIA की सुलभता जन जन तक है। विश्व का प्रत्येक व्यक्ति चाहता है कि उसके हाथ में मोबाइल हो, उसके हाथ के मोबाइल में इंटरनेट हो और इंटरनेट के माध्यम से वो विभिन्न चैनलों के द्वारा अपने जानने वाले व्यक्तियों से बातचीत कर पाए। आपकी किताब में एक श्रीमती माधवन जी का इसमें चित्रण दिया गया है कि माधवन, मिसेस माधवन जो हैं, श्रीमती माधवन जी जो हैं बहुत परेशान रहती हैं। उनकी परेशानी का कारण कई सारे हो सकते हैं कि उनके बिल्स जो हैं सही समय पे नहीं जमा हो पाते हैं, कई लोग उनको संदेश भेजते हैं कंप्यूटर पे, वो उनको नहीं पढ़ पाती हैं, या उनको बहुत सारी सरकार की नीतियाँ जाननी होती हैं तो वो नहीं जान पाती हैं। तो उनका जो पुत्र है वो उनको बताने का प्रयास करता है अपनी माता जी को कि किस प्रकार से NEW MEDIA का प्रयोग करके हम इन सब छोटी-छोटी बातों को जान सकते हैं। तो एक बड़ा सवाल यहाँ पे आता है कि जो NEW MEDIA है वो कंप्यूटर पे आधारित है। कंप्यूटर को हम लोग आईसीटी और IT न जाने किन किन नामों से संबोधित करते रहे हैं, लेकिन जो मिसेस माधवन जो कि हमारी सेल्फ लर्निंग मटेरियल में वर्णित है, उनकी जिज्ञासा ये थी कि ये कंप्यूटर हमको इन सब चीज़ों को सुलभ कैसे कराता है।
तो जो उनका पुत्र है वो कहता है कि कंप्यूटर पे काम करते करते हम न चीज़ों को सरलता से कर पाते हैं, बल्कि उनको प्रस्तुत भी कर पाते हैं और प्रेषित भी कर पाते हैं। प्रेषित मतलब भेज भी पाते हैं। और संचार का मुख्य नियम है कि संदेश को एक जगह से दूसरे स्थान पर भेजना। अब जब मिसेस माधवन जो कि इस किताब में वर्णित हैं, वो समझती हैं कि हमने तो आज तक पत्र भेजे हैं, अखबारों से इंफॉर्मेशन ली है, रेडियो से समाचारों को सुना है, अब ये कंप्यूटर के द्वारा कैसे हम संदेशों को भेज सकते हैं? तो उनका पुत्र समझाने का इसमें प्रयास करता है कि मम्मी, हम लोग कंप्यूटर पे इंटरनेट के माध्यम से संदेशों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक बहुत सुगमता से बहुत कम समय में भेज सकते हैं। तो इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि the internet is an interconnection of several thousands of computers, different types belonging to various network across the globe. Any computer user on the internet can connect, can contact any other computer on internet in any part of the world. The internet is an integral part of new media. तो जो मिसेस माधवन का वर्णन है उसका सीधा सीधा जवाब यह है कि कंप्यूटर के माध्यम से हम इंटरनेट के द्वारा इंटरकनेक्ट होते हैं। इंटरनेट एक ऐसी सुविधा है कंप्यूटर पर जिससे हम एक जगह से बैठे-बैठे दूसरी जगह पे सदैव जुड़े रहते हैं। आप लोग का मोबाइल हमेशा जुड़ा रहता है, बहुत सारे दोस्तों से आप चिट चैट करते हैं और कंप्यूटर इसमें एक सहायक उपकरण की तरह काम में आता है। तो हम लोग ये कहते हैं कि इंटरनेट की जो सुविधा है उससे हम लोग एक व्यक्ति से बैठ संपर्क कर सकते हैं और पूरी दुनिया में वो व्यक्ति कहीं है उससे हम लोग सदैव जुड़े रह सकते हैं। तो प्यारे शिक्षार्थियों, जो सबसे बड़ा यहाँ पे प्रश्न ये है कि इंटरनेट क्या एक बड़े मीडिया के तौर पे उभरा है? तो बिल्कुल आपने सही जवाब समझा है इसका कि इंटरनेट एक NEW MEDIA, एक सशक्त मीडिया के तौर पे अपने आप को स्थापित कर पाया है, उभरा है। और इसी NEW MEDIA के चलते आज हम देखते हैं कि विश्व में बैठे हुए हम लोग सभी लोगों से जुड़ सकते हैं और उनसे जुड़ने का जो मुख्य हमारा वो है उपकरण जो है इंटरनेट पर, वो है हमारी वेबसाइट्स। क्या है? वो है हमारी वेबसाइट्स। तो वेबसाइट्स के बारे में अगर हम लोग थोड़ा सा जानने का प्रयास करेंगे तो उसकी परिभाषा के तौर पे हम कह सकते हैं कि website is a place connected to the internet where a company, organization etcetera puts information that can be found on the world wide web. <clears throat> आपने हमेशा देखा होगा कि हम लोग जब कभी भी गूगल पे डब्ल्यू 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 टाइप करते हैं तो उसका क्या अर्थ होता है? वर्ल्ड वाइड वेब। तो वर्ल्ड वाइड वेब मतलब पूरी धरती पर फैला हुआ एक जाल है और उस जाल को हम लोग एक वेबसाइट के माध्यम से खोज सकते हैं, उस पर कहीं भी जा सकते हैं। एक उदाहरण के तौर पर हम लोग ये भी समझ सकते हैं यहाँ पर कि राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान NIOS की जो वेबसाइट है www.nios.ac.in, उसके माध्यम से हम संपूर्ण भारतवर्ष में बैठे हुए शिक्षार्थियों से जुड़ते हैं और भारतवर्ष का प्रत्येक शिक्षार्थी चाहे वो कहीं किसी भी राज्य में निवास करता है, वो NIOS से सीधे सीधे संपर्क में रहता है। कैसे रहता है संपर्क में? उदाहरण देता हूँ मैं। मान लीजिए केरल की कोई बच्ची है जो हिंदी विषय आज पढ़ना चाहती है, तो वो क्या करेगी कि NIOS की वेबसाइट पर आएगी, मुक्त विद्यावाणी के पेज पर जाएगी और सीधे सीधे अपने शैक्षिक अधिकारी से वो बात करने में सक्षम पाएगी अपने आप को। तो ये जो शैक्षिक अधिकारी हिंदी हैं और केरल की जो हमारी बच्ची है, जो हमारी शिक्षार्थी है, उसके बीच का क्या तंत्र है? वो तंत्र है इंटरनेट। और इंटरनेट पे कौन सा प्लेटफॉर्म है? वो प्लेटफॉर्म है वेबसाइट। वो वेबसाइट कौन सी वेबसाइट है? वो वेबसाइट वो वेबसाइट है जिसके माध्यम से दो व्यक्ति आपस में तालमेल बना के जुड़ सकते हैं या जुड़ना चाहते हैं। तो इस उदाहरण के संदर्भ में वो वेबसाइट हुई NIOS की वेबसाइट। तो इसका मतलब है जिस NEW MEDIA की हम लोग बात कर रहे हैं प्यारे शिक्षार्थियों, जिस कंप्यूटर की हम लोग बात कर रहे हैं, उसके बीच में जो वेबसाइट नाम का एक मुख्य घटक है, वो घटक ही हमको एक दूसरे से जोड़ने, एक दूसरे से सामंजस्य स्थापित करने, एक दूसरे से समरसता स्थापित करने में मदद करती है। तो अगर हम लोग ये कहें कि NEW MEDIA is has an impressive ability to involve audience that is known as interactivity. अब हमने उदाहरण दिया था उस बच्ची का जो केरल में बैठी है, यहाँ से बात कर रही है, तो वो क्या कर रही है कि हमारे हिंदी ऑफिसर से इंटरेक्ट कर रही है। Compare to other media forms, NEW MEDIA has the most evolved feedback system. Most evolve feedback system देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है। अब राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान का ये प्रसारण आप देख रहे हैं, ये प्रसारण आपको चैनल पर तो दिख ही रहा है, ई विद्या पर तो आप देख ही पा रहे हैं, साथ ही साथ आप ये यूट्यूब पर भी देख पा रहे हैं। तो अब यूट्यूब से जुड़ने का मतलब हुआ कि हम लोग NEW MEDIA के ही किसी घटक से जुड़ रहे हैं आपके साथ में। आप अब जयपुर में बैठे हैं या कहीं नॉर्थ ईस्ट में बैठे हैं तो सीधे सीधे हमसे कोई प्रश्न भी इस समय पूछ सकते हैं। तो इसका मतलब है कि जो फीडबैक सिस्टम है प्यारे शिक्षार्थियों, वो बहुत ही अच्छा है NEW MEDIA का प्रयोग करके, और NEW MEDIA का प्रयोग करने से हम लोग बहुत ही अच्छे से इंटरेक्शन कर सकते हैं और इंटरेक्टिविटी का जो हायर एंड है वो हमको देता है NEW MEDIA। अब NEW MEDIA को NEW MEDIA बनाने वाले जो घटक हैं उन पे भी हम लोग बात करें तो इसको बहुत अच्छे से हमको समझने का प्रयास करना चाहिए कि NEW MEDIA को NEW MEDIA कौन बनाता है। उसके लिए हम लोग कह सकते हैं कि NEW MEDIA uses a narrative style of writing like a story. Serious issues are written in the form of stories and most people are likely to read them and learn from them. तो जो नरेटिव स्टाइल है, देखिए हम लोग क्या पढ़ते आए हैं अभी तक, अभी तक हम ये पढ़ते आए हैं कि समाचार पत्रों की एक भाषा शैली होती है, पत्रिकाओं में लिखने का एक अलग से स्टाइल होता है जिससे कि उनके पाठक ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ें। जब हम रेडियो पर बोलते हैं तो उस समय संबोधन का विषय, संबोधन का तरीका दूसरा होता है। टेलीविज़न पर जब कोई प्रस्तुतिकरण दी जाती है तो उस समय दृश्य श्रव्य का पूरा ध्यान रखा जाता है। लेकिन जब हम लोग NEW MEDIA की बात करते हैं प्यारे शिक्षार्थियों, तो हम देखते हैं यहाँ पर कोई भी जब चीज़ प्रस्तुत की जाती है, कोई भी तथ्य, कोई भी कहानी प्रस्तुत की जाती है, कोई भी घटना प्रस्तुत की जाती है, तो उसमें नरेटिव स्टाइल रखनी पड़ती है, हमको नरेटिव स्टाइल रखी जाती है। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि राइटिंग टेल्स अ स्टोरी। हमारी लेखन शैली के माध्यम से ही हम लोग कहानियों को कहते हैं। और अगर हम लोग ये भी देखें कि जो सीरियस इश्यूज़ हैं उनको अगर हम लोग कहानी के माध्यम से अपने श्रोताओं को बताएँ तो वो उनको ज़्यादा समझ में आती है। तो सीधा-सीधा अर्थ ये हुआ कि जो नरेटिव स्टाइल है वो ही एक प्रभावी लेखन शैली के तौर पर अपने संभावित पाठकों के मन मस्तिष्क पर प्रभाव डालता है। अब हम लोग यहाँ पे एक और चीज़ देखते हैं कि special features of NEW MEDIA is the use of multimedia in any situation when stories are supported by cartoons, moving pictures, sound and music. It is called multimedia. अब आपने हमेशा एक वर्ड प्रयोग में लाए होंगे मल्टीमीडिया, कि हम लोग मल्टीमीडिया का प्रयोग करके पठन पाठन को, शिक्षण को और प्रभावी बना सकते हैं। लेकिन कई के बार जब हम इसको परिभाषित करने का प्रयास करते हैं तो ये नहीं जान पाते हैं कि ये मल्टीमीडिया क्या है। तो मल्टीमीडिया देखिए दो शब्दों से मिलकर बना है, एक है मल्टी, दूसरा है मीडिया। तो मल्टी का अर्थ होता है बहु और मीडिया का मतलब होता है माध्यम। तो जिस प्रकार में बहु माध्यमों का प्रयोग किया जाए, बहुत प्रकार के माध्यमों का प्रयोग किया जाए तो उसको हम कहेंगे मल्टीमीडिया। जैसे कि हम लोग जब एनिमेशन फ़िल्में देखते हैं तो उसको हम लोग कहेंगे कि मल्टीमीडिया है, क्योंकि उसमें चित्र भी दिख रहे हैं, श्रव्य भी है, उसमें विशेष प्रभाव भी डाले जाते हैं, साउंड इफ़ेक्ट भी रहते हैं। तो इस प्रकार से मल्टीमीडिया को मल्टीमीडिया बनाने वाले कारक विभिन्न विभिन्न हो सकते हैं, जिसमें चित्रों को सम्मिलित करते हैं, ध्वनियों को सम्मिलित करते हैं, संगीत को सम्मिलित करते हैं और बहुत सारी ऐसी भी चीज़ें हैं। मान लीजिए वाइब्रेशन है आपके मोबाइल का, उसको भी हम लोग मल्टीमीडिया में सम्मिलित करते हैं। जब आप गेम खेलते हैं और गेम के दौरान आपने किसी को अपनी गन से अगर किल किया है तो उस समय देखिए आपका मोबाइल वाइब्रेट करता है, तो एक तरीके से आपको शाबाशी का फीलिंग आता है कि हमको हमारे टारगेट पे सही निशाना लगाने के लिए शाबाशी मिली है। तो इस प्रकार से मल्टीमीडिया का भी प्रभाव हमारे मन मस्तिष्क पर पड़ता है और इसके बारे में हम लोग और विशेष बातें करेंगे, लेकिन मुझे लगता है कि एक छोटा सा विराम यहाँ पे हमको लेना चाहिए और उस विराम के बाद हम लोग आज NEW MEDIA के विभिन्न तथ्यों के बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे। शिक्षार्थियों, पुनः आपका स्वागत है इस कार्यक्रम में। हम लोग बड़ी सार्थक चर्चा कर रहे थे NEW MEDIA के ऊपर में। आपका ये जो पार्ट है ये इसलिए भी विशेष हो जाता है क्योंकि आज वर्तमान समय में हम लोग देखते हैं कि NEW MEDIA हमारे दैनिक जीवन में प्रत्येक जगह पे मिलता है हमको, चाहे हमारे मोबाइल फ़ोन पे हो, चाहे कंप्यूटर पे हो, चाहे इंटरनेट के माध्यम से हो, चाहे विद्यालय में हो, चाहे समाज में हो, चाहे घर में हो, सब जगह पे इंटरनेट की पहुंच है। तो इसलिए हम लोग कहते हैं कि इंटरनेट का उपयोग इतना व्यापक हो गया है कि अब इसके बिना हम लोग रह भी नहीं सकते हैं। और साथ ही साथ हम लोग ये भी जानते हैं कि इंटरनेट का जो जुड़ने का एक वेबसाइट जो तरीका है वही इसका एक मुख्य उत्पाद भी है, यही मुख्य प्रोडक्ट भी है। लेकिन इसके चलते कहीं ना कहीं एक जो मुख्य समस्या देखने को आई है वो ये आई है कि अब हमारे बच्चों में पढ़ने की आदत की जो है बहुत कमी होती जा रही है। पढ़ने की आदत की कमी इसलिए भी हो जा रही है क्योंकि अब हम लोग पाठ्य पुस्तकों में नहीं पढ़ रहे हैं, हम लोग प्रिंटेड मटेरियल पे नहीं पढ़ रहे हैं, अब हम लोग क्या कर रहे हैं, इंटरनेट पे बहुत जल्दी जल्दी सरसरी निगाहों से चीज़ों को पढ़ने के आदी होते जा रहे, चले जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जो एक नया मीडिया आता है या कोई नई चीज़ें आती हैं, NEW MEDIA के संदर्भ में मैं कह रहा हूँ, तो उसके अगर अपने प्रभाव हैं तो कुछ उसके दुष्प्रभाव भी होंगे। तो इन सभी चीज़ों को जानने से पहले हम लोग छोटा सा ये प्रयास करते हैं कि ये जाने सबसे पहले कि जो NEW MEDIA है वो दूसरे अलग प्रकार के जो मीडिया उनसे भिन्न कैसे है। तो अगर भिन्न है तभी वो NEW MEDIA बना होगा, उनसे अच्छा है तभी वो NEW MEDIA की तरह अपने आप को स्थापित कर पाया होगा। तो वो कौन-कौन से कारक हैं, वो कौन-कौन से तथ्य हैं, उनके बारे में भी हमको जानना समझना चाहिए। तो जो सबसे पहली बात मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा शिक्षार्थियों कि जो न्यूज़पेपर है उसके बारे में हम लोग कह सकते हैं कि newspaper are full of colours and nowadays collect a lot of interesting information for the readers.
Most newspapers have hired good photographs to improve the quality of pictures and all this is happening because of newspapers are competing with the television. तो अब हम लोग कह रहे हैं कि NEW MEDIA कैसे दूसरी मीडिया से अलग होगा? क्या पुराने मीडिया जो थे, हमारे परंपरागत मीडिया थे या जो मुख्य मीडिया थे, वो क्या ख़त्म हो जाएंगे? ऐसा भी नहीं है। तो अगर हम लोग इनके अंदर अंतर करना सीख जाए तो मुझे लगता है कि काफ़ी हमको सरलता हो जाएगी। तो अगर हम लोग समाचार पत्रों के संदर्भ में बात करें तो समाचार पत्रों के लिए हम लोग देखते थे कि आज जो समाचार पत्र छप रहे हैं वो बहुत कलरफुल छप रहे हैं, उनमें जो पठन पाठन की सामग्री दी जा रही है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से प्रस्तुत की जा रही है। लेकिन क्या उसी समाचार पत्र की जब हम लोगों ने डीटीपी करी थी, जब हम लोगों ने क्वार्क एक्सप्रेस पर उसको संपादित किया था, वहीं क्वार्क से उठा करके सीधे अगर हम कंप्यूटर पे रख दें तो क्या होगा कि उसी फॉर्म की न्यू, उसी NEW MEDIA के, उसी मीडिया के फॉर्म को हम लोग NEW MEDIA पर भी प्रस्तुत कर पा रहे हैं। मैं दूसरा उदाहरण देके समझाता हूँ। आपका जो पसंदीदा समाचार पत्र है शिक्षार्थियों, अगर आप उसको पढ़ने का प्रयास करेंगे तो दो तरीके हैं। एक तो जो रोज़ाना आपके पास समाचार पत्र आता है वहाँ पे पढ़िए, या, या फिर आप उस समाचार पत्र की वेबसाइट पर चले जाइए, वहाँ पर भी वो आप सीधे पढ़ सकते हैं। और उसको प्रस्तुत करने का तरीका वहाँ और अच्छा इसलिए भी हो जाता है कि वो पाठकों की अभिरुचियों के हिसाब से प्रस्तुत किए जा सकते हैं। इसीलिए हम लोग देखते हैं कि जो बहुत सारे अखबार हैं वो बहुत सुंदर चित्रों को भी अच्छी क्वालिटी के साथ प्रस्तुत करते हैं। और यही सब जो मुख्य कारण हैं, इसी के चलते आज एक प्रतियोगिता, एक स्पर्धा है टेलीविज़न और समाचार पत्रों के साथ साथ NEW MEDIA के बीच में। आज जो समाचार आप टेलीविज़न पर देखते थे प्यारे शिक्षार्थियों, वो आप अपने मोबाइल पर देख सकते हैं कहीं से भी। तो सुगमता कहाँ हुई? टेलीविज़न देखने के लिए तो हमको घर में बैठना पड़ेगा कमरे में, और उसी के साथ वन टू वन रहना पड़ेगा, आपका समय वहीं पे जाएगा। लेकिन जब आप NEW MEDIA पर वही समाचार देखना चाहते हैं तो NEW MEDIA के आईपीटीवी फीचर पर, इंटरनेट प्रोटोकॉल टेलीविज़न पर आप सीधे-सीधे मेट्रो में चलते हुए, गाड़ी में चलते हुए या अपना काम करते हुए भी उसको देख पाते हैं। तो ये सब प्रभाव हैं जो NEW MEDIA को अन्य मीडिया से अलग करते हैं। और यहाँ पर हम लोग ये भी कह सकते हैं कि most of us use the NEW MEDIA while we are working in office और ऑन इंटरनेट। मैंने पहले भी कहा है कि हम लोग अपने कार्यालय में, अपने घर में काम करते करते भी NEW MEDIA का प्रयोग करते हैं।
हम यहाँ ये भी कह सकते हैं कि the use of multimedia and interactivity is meant to facilitate the communication process. तो जो संचार की जो प्रक्रिया है उसमें मल्टीमीडिया और इंटरैक्टिविटी मुख्य रूप से एक कारक के तौर पर काम करते हैं और उसके प्रभावों को बढ़ाते हैं। आज जो संदेश आप तुरंत के तुरंत भेजते हैं, देखिए वो कितने ज़्यादा प्रभावशाली हो जाते हैं। आप अपने मित्रों को कोई एसएमएस करते हैं, कोई ईमेल करते हैं, कोई व्हाट्सअप करते हैं, तो एक तो तुरंत के तुरंत पहुंचता है, उसका प्रभाव तुरंत आपको देखने को मिलता है। तो जो मल्टीमीडिया वाला फीचर है, जो इंटरैक्टिविटी वाला फीचर है कि आपने हाँ या ना में तुरंत जवाब दे दिया, अपनी सहमति दर्ज कर दी, किसी की प्रतिपुष्टि कर दी, कोई फीडबैक दे दिया, कोई आपने गूगल फॉर्म भर दिया, उसके ऊपर में तुरंत प्रक्रिया आ गई, तो देखिए कितना सुगमता हो जाती है जब आप संचार के विभिन्न माध्यमों में इंटरनेट का प्रवेश करा देते हैं। और इंटरनेट का प्रवेश कराने मात्र से, वेबसाइट का प्रवेश कराने मात्र से वो आपका मीडिया क्या बन जाता है, NEW MEDIA बन जाता है। एक बार पुनः हम लोग समझ लें इस बात को कि मीडिया NEW MEDIA कैसे बनता है। आप ये देखिए कि एक टीवी का समाचार बुलेटिन है जो कि एक बजे दोपहर में आता है। उसको देखने के लिए या तो आपको घर पे रहना पड़ेगा, छुट्टी लेकर के आपका विद्यालय छूटेगा, या, या फिर वही बुलेटिन आपको आपके मोबाइल पर मिल जाए जिसको कि आप देखते हुए अपने घर की तरफ मेट्रो में यात्रा करें और घर भी पहुंच जाए और वो बुलेटिन भी देख लें। तो ये जो गतिशीलता है, ये जो उपलब्धता है, ये जो सुगमता है, वही NEW MEDIA को NEW MEDIA बनाती है, वही इसकी सार्थकता को बढ़ाती है प्यारे शिक्षार्थियों, वही सुगमता को बढ़ाती है, अवेलेबिलिटी को बढ़ाती है। और इसी के प्रभावों के चलते आप अपना कोई भी काम अच्छे से कर पाते हैं। उदाहरण के तौर पर एक उदाहरण हम लोग और लेते हैं यहाँ पर। जब आप NIOS में फॉर्म भरते हैं तो देखिए आपको S D M I S पे जाते हैं, S D M I S पे आपको पूरा का पूरा एक पेज आता है, वहाँ पे आप अपनी पूरी जानकारियाँ भरते हैं, पूरे विषय भरते हैं, घर का पता भरते हैं और जो टी एम ए जो आपको क्रेडिट ट्रांसफ़र लेना होता है वो दोनों विषय भरते हैं। आप जैसे ही क्लिक करते हैं हमारी वेबसाइट कहती है कि आप फ़ीस जमा कर दीजिए। आप देखिए आप घर पे बैठे हैं, NIOS का मुख्यालय यहाँ है, आप चेन्नई में बैठे बैठे NIOS के मुख्यालय पे सीधे सीधे फ़ीस जमा कर रहे हैं। तो ये सुगमता आपको कैसे मिली? क्या जब इंटरनेट नहीं था तब क्या NIOS की फ़ीस नहीं जमा होती थी? प्यारे शिक्षार्थियों, तब भी फ़ीस जमा होती थी, लेकिन तब हमको क्या करना पड़ता था कि घर से निकल के हमको अपने स्टडी सेंटर पे एआई पे जाना पड़ता था, वहाँ फ़ीस जमा करनी पड़ती थी। आज हम कहीं नहीं जा रहे हैं, घर पे पढ़ते पढ़ते ही हमने अपना लैपटॉप, अपना कंप्यूटर खोला, वहीं से ऑनलाइन अपनी फ़ीस जमा कर देते हैं। तो NEW MEDIA को NEW MEDIA बनाने वाले ये सब ही मुख्य कारक हैं जिनके माध्यम से इस मीडिया का प्रभाव और प्रादुर्भाव निरंतर बढ़ता जा रहा है। इसीलिए हम लोग कह सकते हैं, जैसा कि स्क्रीन पे लिखा है, the success of the new media is fully dependent on whether or not it is able to attract users of internet and create interest factor among its audience. अब वो इंटरेस्ट फैक्टर क्या है ये भी आप जान लें। इंटरेस्ट फैक्टर ये है कि आपको पता है कि जो भी एक्टिविटी मैं इंटरनेट के माध्यम से करना चाहता हूँ वो मैं कभी भी कर सकता हूँ। इसका मतलब है इजी अवेलेबल है वो चीज़ें। आपको अगर क्रिकेट का स्कोर देखना है तो चाहे तुरंत के तुरंत अभी देख लीजिए, पाँच मिनट बाद देख लीजिए, वो चीज़ें उपलब्ध रहेंगी। लेकिन यही चीज़ अगर आप समाचार पत्रों के माध्यम में देखते हैं प्यारे शिक्षार्थियों, तो उसके लिए आपको कल सुबह तक का इंतज़ार करना पड़ेगा। उसके लिए आपको सांध्य किसी पत्र का इंतज़ार करना पड़ेगा जो सायंकालीन निकलता है। तो इतना प्रभाव पड़ता है कि जो समाचार आपको आज शाम को मिलेगा या कल सुबह मिलेगा वो इंटरनेट के माध्यम से आपको तुरंत के तुरंत मिल जाता है। तो यही चीज़ें जो है NEW MEDIA को दूसरे मीडियमों के माध्यम से अधिक शक्तिशाली बनाती हैं, अधिक प्रभावी बनाती हैं। और हम लोग यहाँ ये भी कह सकते हैं कि most of the new media users write for websites and one of the ways to do so is through blogs. और ब्लॉग्स के लिए हम लोग कह सकते हैं कि blogs are online diaries. People who can write about their experiences can develop blogs and blog writers are not bound by the rules of journalism. अब हम लोगों ने एक चीज़ जानी थी कि भारत का संविधान कहता है कि आप आर्टिकल 19 का वन पैराग्राफ जो है उसके तहत अपनी अभिव्यक्तियों को जनमानस तक पहुंचाने के लिए पूर्णतः स्वतंत्र हैं और एकमात्र यही प्रोविज़न है जो हमको पूरी की पूरी जर्नलिज्म की इंडस्ट्री खड़ा करने में सबल और सक्षम बनाती है। लेकिन आप ये भी देखें कि समाचार पत्रों में छपा हुआ कोई गलत तथ्य हमको अदालतों तक भी ले जाता था, मुकदमे भी होते थे। तो वो जो विरोधाभास था कि हम कोई गलत तथ्य ना छापें, गलत तथ्य समाज में ना दें, उससे भी बचने का एक मुख्य कारण हुआ है, मुख्य प्रभाव हुआ है हमारी इंटरनेट, हमारी जो NEW MEDIA है उसके द्वारा हम उससे भी बच सकते हैं। और उससे बचने का मतलब है कि जब हम अपना कोई फैक्ट, कोई कहानी, कोई राइटअप इंटरनेट के माध्यम से देते हैं, हम उसको कहते हैं कि दिस इज़ माय ब्लॉग। और ब्लॉग के बारे में हम लोग ये भी कह सकते हैं कि this is my personal diary. और पर्सनल डायरी का मतलब है कि ये विचार मेरे अपने विचार है, ये मैं व्यक्त कर रहा हूँ, इससे किसी का लेना देना नहीं है, जिसको जो समझना है अपने संबंध में वो उसकी व्याख्या कर सकता है।
इसीलिए कहते हैं कि blog writers are not bound by the rules of journalism. तो आप देखिए कि इंटरनेट के द्वारा जो NEW MEDIA हमको मिल रहा है उसका प्रभाव कैसे बढ़ता है कि एक संपादक जो गलत तथ्यों को छापता है अपने अखबार में, वो न्यायालय की अवमानना या न्यायालय के सामने भी प्रस्तुत होता है। लेकिन यहाँ पर जब हम लोग ब्लॉग के माध्यम से उसको अपने निजी विचारों के कह कर छापते हैं, तब हम लोग किसी जर्नलिज्म के रूल पे बाइंडिंग नहीं रखते हुए आगे बढ़ पाते हैं। तो शिक्षार्थियों देखिए कितनी अच्छी बात है कि जो NEW MEDIA आप लोग पढ़ रहे हैं इस पाठ में, वो अन्य माध्यमों से एक प्रखर माध्यम के रूप में आपको मिल रहा है। उसकी प्रखरता का यह है कि एक तो हर जगह उपलब्ध है, हर जगह सुगमता के साथ वो सरल भी है और कभी भी उस पर आप अपनी दखल को बढ़ा सकते हैं। तो लेकिन अगर हम लोग इतनी सब बातें कर रहे हैं तो हमको ये भी देखना चाहिए कि जो NEW MEDIA है उसका प्रिंट मीडिया या टेलीविज़न के अपेक्षा में क्या-क्या मुख्य प्रभाव रहा होगा या क्या-क्या एडवांटेजेस होंगे। तो हम लोग कह सकते हैं कि newspaper and television have their web edition so that anyone from any part of the world can easily access the information. अब बात यही आई कि जब लोग, जब समाचार पत्रों को लगा कि लोगों का रुझान समाचार पत्रों की ओर कम हुआ है, तो उन्होंने क्या किया, अपने वेब एडिशंस निकाल दिए। इन वेब एडिशन की बात हम लोग पहले थोड़ी कर भी चुके हैं। शिक्षार्थी, ये वेब एडिशन वही है कि आपने क्वार्क एक्सप्रेस में अपने समाचार पत्र को पूरा कंपोज किया हुआ, उसी ठीक कंपोजिशन को आप इंटरनेट के माध्यम से, अपनी वेबसाइट के माध्यम से प्रस्तुत कर दें। तो न्यूज़पेपर और टेलीविज़न के जो स्वरूप हैं उनको भी NEW MEDIA प्रस्तुत करने का प्रयास करता है, उनको और सुगम बनाता है जनमानस में। एक बात हम लोग और कह सकते हैं कि the habit of reading a newspaper every day in the morning is no longer there because most of us get quick information from the internet and that may be the reason we are losing our reading habits. अब पहले क्या होता था कि हम रोज़ नित्य प्रति उठ के समाचार पत्र पढ़ रहे थे। शिक्षार्थियों, आपने भी पढ़ा होगा। आप, आपको मैं अगर बताऊं कि जैसे मलयाला मनोरमा एक पत्रिका है, कितनी पॉपुलर है पूरे भारतवर्ष में। बहुत सारे ऐसे हिंदी के समाचार पत्र हैं जैसे Dainik Jagran, Dainik Bhaskar number one number two पे रहते हैं। बहुत सारे बंगाली के ऐसे समाचार पत्र हैं, आनंद बाजार पत्रिका या और गुजराती के ऐसे समाचार पत्र हैं जो पूरे के पूरे समाज का चित्रण उस क्षेत्र के लिए करते हैं। तो समाचार पत्रों की जो एक महत्वपूर्ण स्थिति समाज में रही है उसको कहीं ना कहीं इंटरनेट के माध्यम से वेब ई एडिशन के द्वारा समाचार पत्रों ने बरकरार रखने का प्रयास किया है। तो शिक्षार्थी, ये सब बातें समझने का बस यहाँ पे यही अभिप्राय है। मैं बार-बार इस बात को दोहरा रहा हूँ कि जो हमारे मुख्य माध्यम थे, चाहे वो रेडियो हो, टेलीविज़न हो उनको कैसे हम इंटरनेट के माध्यम से प्रस्तुत कर पाए, चाहे वो प्रिंट मीडिया की पत्रिकाएँ ही क्यों ना हो, उनको हम लोग इंटरनेट के माध्यम से कैसे प्रस्तुत कर पाए, वही NEW MEDIA है। अगर कोई पत्रिका जो मुद्रित माध्यम के, के रूप में आप तक पहुंचती थी, उसको कैसे इंटरनेट के माध्यम से आप तक पहुंचाया जाए, वही NEW MEDIA है। तो निश्चित रूप से हम लोग इस जानकारी को बहुत अच्छे से लेंगे और छोटे से विराम के बाद में या छोटे से अंतराल के बाद में हम लोग पुनः उपस्थित होते हैं। शिक्षार्थियों, आपका पुनः स्वागत है इस कार्यक्रम में। और एक देखिए, इस ब्रेक के दौरान एक ये चीज़ रही कि जिस NEW MEDIA के प्रभाव के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, वही प्रभाव हमको अभी देखने को मिला है। जो यूट्यूब पर हमारा प्रसारण जाता है, उस पर रोनी जी ने हमसे एक प्रश्न पूछा है कि NEW MEDIA के द्वारा हम लोग कैसे एनालिसिस कर सकते हैं, किसको एनालाइज कैसे कर सकते हैं। देखिए कितना प्यारा प्रश्न इन्होंने पूछा है। क्यों? क्योंकि हम लोग पीछे के बहुत सारे मीडिया के बारे में पढ़ते रहे हैं। अब NEW MEDIA में अगर आप एनालिसिस की बात करते हैं, NEW MEDIA में हम लोग देखते हैं कि बहुत सारी वेबसाइट एक ही तथ्य को अलग-अलग प्रकार से प्रस्तुत करती हैं। अब एक बात हमने ये जानी थी कि समाचार पत्र क्या करते हैं कि तथ्यपरक कंटेंट के साथ में चीज़ों को प्रस्तुत करते हैं, फैक्ट के साथ में प्रस्तुत करते हैं। लेकिन वेबसाइट्स में हम देखते हैं कि एक ही बात को कई वेबसाइट अलग-अलग तरीके से कह सकती हैं। हमने एक शब्द भी पढ़ लिया था, ब्लॉग। इसका मतलब है कि ये मेरे अपने निजी विचार हैं। अब बात आती है रोनी जी के प्रश्न की कि अगर हमने चार वेबसाइट किसी संदर्भ में रेफ़र की हैं, किसी टॉपिक पर रेफ़र की हैं, तो उनकी एनालिसिस कैसे की जानी चाहिए। तो उदाहरण के तौर पे मान लीजिए हम NIOS का ही एक उदाहरण लेते हैं। किसी बच्चे को किसी दूसरी अन्य निजी वेबसाइट ने एक जानकारी दे दी कि इस बार परीक्षाएँ फरवरी में ही होंगी। अब वो बच्चा क्या करेगा कि अपने पीयर्स में, अपने फ्रेंड्स में वो बात बताएगा कि NIOS की परीक्षाएँ फरवरी में होंगी, लेकिन वो तो गलत जानकारी है। तो इसकी एनालिसिस करने का क्या उपाय है कि कोई दूसरी वेबसाइट देखी जाए। दूसरी वेबसाइट ने उस तथ्य को और तोड़ मरोड़ के प्रस्तुत किया। तो सही जानकारी के लिए आपको सही स्रोत तक, सही सोर्स तक भी पहुंचना होगा शिक्षार्थियों। और रोनी जी के प्रश्न का उत्तर यही है कि NIOS के संदर्भ में आपको कोई सही और सटीक जानकारी चाहिए तो www.nios.ac.in पर जाइए, जो कि उस संस्थान की आधिकारिक वेबसाइट है, और उस आधिकारिक वेबसाइट पे जो भी फैक्ट्स दिए गए हैं वो अक्षरशः सही होंगे।
तो इसका मतलब है जब हम लोग प्रिंट मीडिया में स्रोत की बातें करते थे कि हमको अपने सोर्सेस का सिलेक्शन कैसे करना चाहिए, स्रोत कौन होते हैं, सोर्स कहाँ से हम बनाते हैं, वो सोर्स ही अगर रिलायबल नहीं होंगे तो हमारे पास जो भी समाचार, जो भी सूचनाएँ, जो भी फैक्ट्स और फिगर्स आ रहे हैं, उनके गलत होने की संभावना निरंतर बनी रहेगी। तो इसका मतलब है कि वेबसाइट पे जितनी भी चीज़ें दिखाई जा रही हैं वो सही हैं या नहीं हैं, ये आपको अपने विवेक से भी तय करना है। दूसरा उदाहरण हम ये ले ये ले लेते हैं कि भारतवर्ष में कोविड 19 से बचने के लिए कौन-कौन से जो वैक्सीन है उनको दिया जा रहा है। तो या तो आप गूगल करके 40-50 वेबसाइट से उस जानकारी को देख लीजिए और अपनी जानकारी को आ, मतलब छिन्न भिन्न तरीके से प्रस्तुत करिए, या अगर इस संबंध में सटीक जानकारी आपको चाहिए तो इसकी दो मुख्य वेबसाइट हो सकती हैं। नंबर एक पे तो भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय की वेबसाइट होगी, और अगर वैश्विक रूप पे आप इस जानकारी को देखना चाहें तो डब्ल्यू एच ओ की वेबसाइट पे जाएंगे तो जानकारी मिल जाएगी। पठन पाठन का शिक्षार्थियों यही महत्व होता है कि पढ़ने का मतलब है कि आप सिर्फ ये फैक्ट नहीं पढ़ते हैं, इनको पढ़ने के बाद, इन जानकारियों को ग्रहण करने के बाद आप अपने विवेक का भी इस्तेमाल करते हैं। आप, मैंने हमेशा से कहा है कि आप अपने ज्ञान को आगे कौशल की ओर ले जाते हैं, दक्षता की ओर ले जाते हैं, और दक्षता के साथ साथ जब आप अनुभव लेते हैं, चाहे वो प्रिंट मीडिया का हो चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का हो, और विशेष तौर करके अगर हम NEW MEDIA की बात करें तो वो अनुभव के साथ ही चीज़ें आपको आती चली जाएंगी। जैसे हम लोग कहते हैं कि एक छोटा सा इस पे पैराग्राफ लिख के दिखाइए, तो वो अगर हमने 50 बच्चों को यही प्रश्न दिया है कि आप कोविड 19 के टीकाकरण के बारे में, इसकी सकारात्मक, सकारात्मकता के बारे में एक छोटा सा पैराग्राफ लिख के दिखाइए, तो वो 50 बच्चे विभिन्न तरीकों से उन चीज़ों को प्रस्तुत करेंगे। लेकिन जब हम लोग उसी को संपादक के द्वारा संपादित करके समाचार पत्र में छापते हैं तो संपादक अपने विवेक, अपने अनुभव के आधार पर उन 50 रिपोर्टर, जो बच्चे हैं उनको रिपोर्टर हम कह सकते हैं, उनके द्वारा संग्रहित तथ्यों को एक सार रूप में प्रस्तुत करेगा, और वो सार इतना सटीक होगा, इतना सहज होगा, इतना सरल होगा कि अपने प्रापक, अपने टारगेट ऑडियंस पे निश्चित रूप से सही प्रभाव डालेगा। तो मुझे लगता है कि रोनी जी के प्रश्न का उत्तर मिल गया है। और प्यारे शिक्षार्थियों, अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न रहा करे तो आप A O mass com at N I O S dot A C dot in पर उनको भेज सकते हैं। निश्चित रूप से हमें बड़ा गर्व होगा कि आपने हमसे प्रश्न पूछे, हम उनका उत्तर देने में अपने आप को समर्थ बना पाए हैं। तो हम लोग बात जो कर रहे थे प्यारे शिक्षार्थियों NEW MEDIA के ऊपर में, NEW MEDIA के हमने बड़ा गुणगान किया, बड़ी उसकी सकारात्मकता की बात करी, उसके प्रभावों के बारे में जाना।
तो क्यों ना कुछ ऐसा भी होगा कि जो इसको सीमित भी करता होता होगा, इसकी लिमिटेशंस भी होंगी। अब NEW MEDIA है तो NEW MEDIA की सबसे बड़ी लिमिटेशन तो यही है कि अगर हम लोग भारतवर्ष के सुदूर गाँवों की बात करें तो वहाँ तक शायद इसकी पहुँच अभी ना हो पाई हो बस्तर के जंगलों में, तो एक छोटी सी लिमिटेशन ये भी हो सकती है। लेकिन अगर हम लोग ये बात करें कि और कौन सी लिमिटेशंस हैं, तो उन लिमिटेशंस में हम लोग कह सकते हैं कि NEW MEDIA lacks emotional connection. कई कई बार हम लोग होता है कि इंटरनेट पे हम कई चीज़ें देख रहे हैं, समझ रहे हैं, लेकिन उसमें इमोशनल कनेक्शन नहीं होता है। और अगर हम लोग ये देखें कि अगर वो इमोशनल कनेक्शन नहीं होता है तो, तो इसका भी हमको हमारे ऊपर में प्रभाव पड़ता है। और, और जिस सज्जन ने हमसे प्रश्न पूछा था, रोनी ने, उनको, उन्होंने हमको धन्यवाद कहा है। आपका भी आभार कि आपने हमसे प्रश्न किया है और निश्चित रूप से आप अपने साथियों को भी प्रेरित करें कि वो हमारे कार्यक्रमों को देखें। और निश्चित रूप से NIOS एकमात्र ऐसा संस्थान है प्यारे शिक्षार्थियों जो आगे बढ़ चढ़ कर चैनल 10 और 12 के माध्यम से आप तक पहुंचता है और NEW MEDIA का भी प्रयोग करता है और हमेशा उपलब्ध रहता है। आपको बस ये करना है कि NIOS की वेबसाइट पे जाना है, अपने संबंधित कोर्स कोऑर्डिनेटर, अपने एकेडमिक ऑफिसर की ईमेल पर एक ईमेल छोड़ देना है, आपको निश्चित रूप से उसका जवाब आएगा। तो जहाँ पे अब ईमेल छोड़ देने के बाद आपको जवाब आएगा, ये इसका अगर प्रभाव है तो निश्चित रूप से NEW MEDIA की कुछ सीमितताएँ भी होंगी, लिमिटेशंस भी होंगी। उन्हीं लिमिटेशंस की हम लोग बात कर रहे हैं कि NEW MEDIA के माध्यम से हम देखते हैं कि इमोशनल बाइंडिंग नहीं हो पाती है आपकी, आप इमोशंस को नहीं समझ पाते हैं, आपकी करुणा के भाव को नहीं समझ पाते हैं, आप क्रोध को नहीं प्रदर्शित कर पाते हैं जो कि आप प्रत्यक्ष रूप से कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ये हो सकता है कि इसकी सीमितता हो। एक जो दूसरी सीमितता है वो है कि no one is there for editing and no guidelines. तो ये तो हमने पहले भी कहा है कि समाचार पत्रों की तरह यहाँ पे कोई गाइडलाइंस नहीं है और कोई संपादन की व्यवस्था नहीं है कि आपके अनुरूप उन चीज़ों को प्रस्तुत किया जाए, क्योंकि NEW MEDIA पूर्णतया स्वतंत्र है और अपनी चीज़ों को अपने टारगेट ऑडियंस के लिए अपने तरीके से प्रस्तुत करता है। एक जो तीसरी बात है कि fake news on one of the adverse effect of NEW MEDIA. Fake news की बातें हम लोग देखते रहते हैं कि जैसे अभी हमने उदाहरण भी दिया था कि कोई भी वेबसाइट कुछ भी जानकारी दे देगी कि NIOS की परीक्षाएँ अब होने वाली हैं या तब होने वाली हैं, तो हमको उन फेक न्यूज़ को अब और तब करके नहीं पढ़ना है। हमको सोर्स वेबसाइट पे जाकर के, NIOS की आधिकारिक वेबसाइट पे जाकर के NIOS से संबंधित जानकारी लेनी है। हमको नगर निगम की जानकारी चाहिए तो नगर निगम की वेबसाइट पे जाना चाहिए हमको। अगर हमको आधार कार्ड की जानकारी है तो भारत सरकार का जो निश्चित रूप से निर्वाचन का जो वेबसाइट है, कमीशन का जो वेबसाइट है उस पर जाना चाहिए हमको। तो अगर हम लोग और इसकी सीमितताओं के बारे में बात करें तो वो सीमितताएँ हो सकती हैं कि computer screen lacks the look and feel of a newspaper. अब कई बार हम लोग देखते हैं कि हम लोग न्यूज़पेपर जो घरों में पढ़ते थे तो उसको पलट पलट के पढ़ रहे हैं, एक समाचार पत्र को या संपादकीय को हमने सोचा कि दोपहर में पढ़ेंगे, तो यहाँ पे वो वाली फील या अनुभव हमको नहीं आ पाता है। या हमने किसी समाचार को गोले में भी बना लिया कि इसको मैं फ़ोटो खींच के आगे कहीं बढ़ाऊँगा, तो वो वाली फील हमको यहाँ पे नहीं मिल पाती है। और साथ ही साथ ये भी देखते हैं कि एक इसमें आलस्य का भी भाव आता है कि हम लोग दिन भर मोबाइल पर या इंटरनेट पर लगे रहते हैं NEW MEDIA के माध्यम से, तो हम लोग कई कई बार आलसी भी हो जाते हैं। तो ये सब बातें तो हमारे पठन पाठन की हैं, क्योंकि इन्हीं से संबंधित हम आपसे प्रश्न पूछने वाले हैं जो कि आपको वार्षिक परीक्षाओं में अंक दिलाएँगे। लेकिन इससे आगे भी बढ़कर नई मीडिया जो है, NEW MEDIA है, उसकी दुनिया है और उसी दुनिया के माध्यम से आज आप सक्षम रूप से हमसे जुड़ पाते हैं और निश्चित रूप से जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में आपको NEW MEDIA की आवश्यकता आज पड़ती है। बिना इंटरनेट के आप कहीं नहीं जाते हैं, और तो और आप जहाँ जहाँ जाते हैं वहाँ की लोकेशन आपके अभिभावकों से, आपके माता-पिता से साझा होती रहती है। तो देखिए, इंटरनेट की जो दुनिया है, NEW MEDIA की जो दुनिया है, वो बहुत ही विस्तृत दुनिया है और जो तीन मूल तथ्य हैं Mass Communication के, उनको वो सदैव पूरित करती रहती है। चाहे वो एडुकेट करने की बात हो, चाहे इन्फॉर्म करने की बात हो, चाहे एंटरटेन करने की बात हो, इन तीनों बातों को NEW MEDIA समग्र रूप से आपको आप तक पहुंचता है। आप दिन भर इंटरनेट देख रहे हैं, दिन भर यूट्यूब देख रहे हैं, NIOS की वेबसाइट देख रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आप अपनी जानकारियों को ही बढ़ा रहे हैं। लेकिन बड़ा सवाल यहाँ पर यही है शिक्षार्थियों कि आप जानकारियों को बढ़ाते जाएँ, लेकिन मूल रूप से जो आपकी भाषाई दक्षता है, जो लैंग्वेज स्किल है, वो भी बढ़ाएँ। जो आपकी क्रिएटिव चीज़ें हैं, रचनात्मकता वाली चीज़ें हैं, वो भी उनको बढ़ाएँ। और लेखन शैली पर विशेष तौर से ध्यान रखें, क्योंकि एक मीडिया कर्मी के तौर पे जब आपने आपको स्थापित करना होगा तो आपके द्वारा सोचे गए शब्द, आपकी वाक्य संरचना, आपके द्वारा लिखे गए तथ्य ही आपको जीवन में काम में आएँगे। तो इस प्रकार से आज की जो चर्चा रही वो NEW MEDIA की रही और NEW MEDIA की सीमितताओं के साथ साथ हमने इसके प्रभावों के बारे में जाना, दूसरे मीडिया कैसे इसके साथ में इंटीग्रेटेड हैं, जिस जो हम लोग कन्वर्जेंस की बात करते हैं तो वो कन्वर्जेंस आज हमको कौन देता है? वो कन्वर्जेंस हमको देता है हमारा NEW MEDIA. तो उसी के आगे की अगर हम लोग बात करें और देखें कि अगर हम लोग को आगे बढ़ना है तो निश्चित रूप से हम लोग NIOS की वेबसाइट से जुड़ेंगे और NEW MEDIA के साथ आगे बढ़ेंगे। और माननीय प्रधानमंत्री का जो नारा है कि डिजिटल इंडिया, तो डिजिटल इंडिया की जो कैंपेन है उसको आगे बढ़ाने में आप सभी शिक्षार्थियों का भी हाथ होना चाहिए, आपकी सार्थक पहल होनी चाहिए। तो इसी संदेश के साथ आज इस कार्यक्रम को हम लोग समाप्त करते हैं और आगामी कार्यक्रमों में हम फिर मिलेंगे। मन में कोई प्रश्न हो AO Masscom at N I O S dot A C dot in पर लिखिए और सीधे-सीधे आप हमसे उत्तर पाइए। शिक्षार्थियों नमस्कार।